ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स जो कि फ्रीक्वेंटली Japanese language में यूज़ होते हैं, चाहे वो kaiwa हो, चाहे वो chokai हो, चाहे वो dokkai हो, इवन मैं कहूँगा कि चाहे वो बेसिक हो चाहे वो एडवांस हो, इनको कहते हैं फ्रीक्वेंटली यूज्ड वर्ड्स। इनको ओनोमेटोपिया भी कहते हैं या फिर इनको गिताई गो, गियोन गो अगर आप Japanese language में ढूंढे तो इनको कहते हैं। तो आइए इन साठ वर्ड्स को आ, कुछ कुछ पार्ट्स में सीखते हैं। मैंने पहले भी जैसे वीडियोस में आपको सिखाया था कि आ, इरा इरा, कोसो कोसो, नोरो नोरो, इन सब वर्ड्स को क्या कहते हैं। इनके साथ साथ हम क्यूनी, सासोकु, सासातो, इन सब वर्ड्स को भी अगर सीख लें तो kaiwa ही नहीं, एन फोर एन थ्री ही नहीं, हमारे को dokkai में भी हेल्प मिलती है, हमें इंटरव्यू तक में हेल्प मिलती है, हमें जापानीज से kaiwa करने में हेल्प मिलती है। तो चलिए इन साठ फ्रीक्वेंटली यूज्ड वर्ड्स को सीखते हैं। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं।
चलिए तो इन इंपॉर्टेंट वर्ड्स को सीखना शुरू करते हैं। और शुरू करने के साथ साथ मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि इनमें डिफरेंसेस को भी ध्यान से सुनिएगा। आ, कुछ सिमिलर वर्ड्स होते हैं जो कि यूज़ जिनका अलग अलग होता है, इंग्लिश मीनिंग सेम होने पर भी सेंटेंस में यूज़ उनका अलग होता है, तो उनको हम इंग्लिश मीनिंग के साथ साथ एक सेंटेंस प्रैक्टिस के साथ भी सीखेंगे। तो देखते हैं जीतो और जीरो जीरो। जीतो ये जो वर्ड है ये एन थ्री, जीरो जीरो भी एन थ्री के लेवल में आता है, आ, लेकिन आ, इसमें यूजुअली जैसे स्टूडेंट्स देखते हैं कि जीतो का भी मतलब होता है एक टक देखना, किसी चीज़ को आ, बिना रुके बिना हिले डुले देखते रहना, या फिर आ, एक जगह बैठे रहने के लिए भी जीतो आता है, जीतो शुरू। आ, लेकिन जीरो जीरो में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। जीरो जीरो भी यही होता है, घूर घूर के एक टक देखते रहना, आ, लेकिन जीरो जीरो में आ, एक रूडनेस का मीनिंग आता है, एक तरह से शित्सरे का मीनिंग होता है। जैसे कि आप एग्जाम्पल में भी देखिए, कारेवा वाताशिनो काओ जीतो मितेता, उसने मेरा चेहरा आ, वो मेरा चेहरा एक टक देखता रहा। तो इसमें आ, कोई भी रूडनेस की सेंस नहीं है, मीनिंग इसका वही है। इंग्लिश मीनिंग अगर देखेंगे तो एकदम पेशेंटली फिक्स्ड वो मुझे देखता रहा, लेकिन इसमें कोई रूडनेस का सेंस नहीं है। जैसे कि अगर कोई माउंटेन को, सीनरी को देख रहा है एक टक बिना हिले डुले, तो उसमें भी जीतो का यूज़ हो सकता है। लेकिन अगर हम अगले वर्ड को देखें जीरो जीरो, तो इसका एग्जाम्पल देखते हैं पहले। दारे काओ जीरो जीरो मिरु कोतो वा शित्सरेना कोतो देस। किसी को एक टक देखना यानी कि किसी को घूर घूर के लगातार देखते रहना, एक शित्सरेना कोतो यानी कि एक रूडनेस, एक डिस्कर्टसी होता है। जैसे कि ट्रेन में एक एक आदमी को छोटा बच्चा घूर घूर के देख रहा है, तो इसमें जीरो जीरो मिरू कह सकते हैं। या फिर लेडीज़ को देखना घूर घूर के, जिसमें रूडनेस का सेंस होता है, उसमें भी जीरो जीरो का यूज़ हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इट्स का। देखिए एन फाइव में हमने सीखा है योका, इट्स का, मुइका, तो ये वो वाला इट्स का नहीं है, वो होता है पाँच तारीख। ये इट्स का एक अलग से वर्ड है, इसकी कांजी नहीं है, ये हीरागाना में यूज़ होता है। इसका मतलब होता है कभी या किसी दिन। जैसे हम हिंदी में बोलते हैं आ, किसी दिन वहाँ चलते हैं, कभी आ, वो खा के आते हैं, या फिर किसी दिन हम आ, वहाँ घूमने जाते हैं, तो उसको कहते हैं इट्स का। जैसे कि यहाँ पर मीनिंग भी दिया हुआ है, some time, some day, some day in future, one day. तो एग्जाम्पल देखते हैं, इट्स का सेंसे हो इए नी सासोते पातियो शिमाशो। तो इसका मीनिंग है आ, कभी हम किसी दिन सेंसे को अपने घर पर इनवाइट करते हैं और पार्टी करते हैं। सासोते का मतलब होता है इनवाइट करना। चलिए आगे देखते हैं इमानिमो। इमानिमो का मतलब होता है अब कभी भी, यानी कि जैसे आ, बादल घिर गए हैं तो अब कभी भी बारिश हो सकती है। इमानिमो आमेगा फुरी सोदा, यानी any time soon it can rain. कित्तो, कित्तो का मतलब होता है श्योरली, डेफिनेटली, होप, होपफुली। तो एक होप की सेंस होती है, एक उम्मीद की सेंस होती है। uh, ये काफ़ी kaiwa वगैरह में यूज़ होता है। अगर आप ड्रामा वगैरह देखें, नॉर्मल कॉन्वर्जेशन में भी कित्तो का काफ़ी यूज़ होता है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, कोनो प्रोजेक्ट हुआ कित्तो सेको शुरू, यह प्रोजेक्ट जो है वो डेफिनेटली सक्सेसफुल होगा। से को शुरू का मतलब होता है सक्सेसफुल होना, और इसमें एक होप की सेंस भी है कि होपफुली ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल होगा। चलिए आगे देखते हैं, किप्पारी का मतलब होता है कंप्लीटली, और ये सिर्फ मना करने के साथ आता है। किप्पारी कोतोवारा रिता, अगर आप किप्पारी को कोतोवारा रिता के साथ कंबाइन करके भी याद कर लेते हैं तो भी आपका काम चल जाएगा। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, इशोकेनमेनी तानोमी मास्तागा। इशोकेनमेनी का मतलब होता है पूरी मेहनत से, पूरी लगन से, पूरी अपने पूरे एफर्ट्स के साथ। तानोमी मास्ता, तानोमी मास्ता का मतलब होता है मैंने रिक्वेस्ट करा, तानोमी मास मतलब रिक्वेस्ट करना। गा लेकिन किप्पारी कोतोवारा रिता, लेकिन मुझे पूरी तरह से मना कर दिया गया। किप्पारी का मतलब होता है क्लियरली, प्लेनली, और मना करने के साथ आता है, यानी कि क्लियरली मना कर दिया गया। गिशिरी, अलग से इसका हिंदी में मीनिंग होता है ठूंस ठूंस के भर देना, टाइटली, फुली। जैसे कि एग्जांपल दिया हुआ है, कारेवा तानानी होन ओ गिशिरी त्सुमेकोंदा। पहले त्सुमेकोमु को देखते हैं। आ, मैंने अपने एक अलग वीडियो में कोमु का भी आपको कंपाउंड वर्ब्स में एग्जांपल देके बताया था कि किसी वर्ब को बहुत ही इंटेंसली करना। तो त्सुमेरु का मतलब होता है फिल करना, और त्सुमेकोमु का मतलब होता है और भी ज़्यादा इंटेंसली भर देना, और गिशिरी लग गए इससे पहले। तो देखिए ये सब एडवर्ब्स होती हैं ज़्यादातर, ये वर्ब को और भी ज़्यादा एनहेंस कर देती हैं, यानी कि उसकी उसके मीनिंग को और भी ज़्यादा पावरफुल बनाती हैं। तो गिशिरी भी एक तरह से एडवर्ब है। त्सुमेकोमु का भी मतलब ठूंसना ही होता है, लेकिन गिशिरी का मतलब होता है टाइटली, तो टाइटली ठूंस दिया। तो उसने अपने ताना, ताना मतलब बुक शेल्फ में, वैसे होनदाना होता है, ताना भी शेल्फ होता है, शेल्फ में बुक्स को बहुत ही टाइटली ठूंस दिया, बहुत ही टाइटली भर दिया। चलिए आगे देखते हैं उक्कारी। उक्कारी यूजुअली हमेशा भूलने के साथ ही आता है। इसका अपने आप में भी मतलब भूलना ही होता है। अगर यहाँ पर जैसे केयरलेसली, थॉटलेसली लिखा हुआ है तो आप अपना सिंपल हिंदी मीनिंग याद रख सकते हैं, भूलना। तो उक्कारी वासरेरू इस तरह से याद रखिए, उक्कारी हमेशा वासरेरू के साथ ही आएगा। उक्कारी शिते होन ओ मोत्तेकुरु नो ओ वासरेता। मैं केयरलेसली, इसको हटा भी सकते हैं, इसको मतलब ट्रांसलेशन में हटा भी सकते हैं, सिंपल इतना बोल सकते हैं मैं किताब लाना भूल गया। उक्कारी जो है उसको एनहेंस कर रहा है भूलने को, कि मेरी गलती से ही, मेरी ही वजह से मैं भूल गया किताब को लाना। उनजारी, उनजारी का अलग से हिंदी में मतलब देखें तो इसका मतलब होता है बोर हो जाना, यानी कि उससे पक जाना। आ, ये समारानाई वाले बोर से थोड़ा सा अलग है। समारानाई होता है कि इसमें कुछ इंटरेस्ट नहीं आ रहा, जैसे कोई बुक पढ़ रहा हूँ या कोई टीवी सीरियल देख रहा हूँ तो ये समारानाई है क्योंकि मुझे इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं आ रहा। उनजारी होता है कि इस काम को बार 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 कर करके अब मैं बोर हो चुका हूँ, तो एक तरह से फेडअप इसका असली मीनिंग है। जैसे एग्जाम्पल में दिया हुआ है, कार्य तो हनाशियो सुरु निवा मो उनजारी शिते किता, यानी कि उससे मैं बात कर करके कर करके अब मैं पक चुका हूँ। तो बोर होने से ज़्यादा इसका मीनिंग है पक चुका। गिरी गिरी, ये तो काफ़ी ईजी है, ये तो बेसिक में ही स्टूडेंट सीख लेते हैं। गिरी गिरी का मतलब होता है बेयरली ऑन टाइम, यानी कि बिल्कुल एकदम बॉर्डर पर, जैसे मैं बिल्कुल बेयरली ऑन टाइम पहुंचा ट्रेन पकड़ने में, या बिल्कुल फ्लाइट टाइम था तो barely I was on time. हाँ, एक चीज़ इसमें आप याद रखिए कि इसमें काम गिरी गिरी आया तो इसमें काम हो गया है, मतलब काम गड़बड़ नहीं हुआ है, काम कंप्लीट हो गया है। बस वो ये कहना चाहता है कि बिल्कुल मैं एंड टाइम पर पहुंचा, जैसे मैं मीटिंग में बिल्कुल एंड टाइम पर पहुंचा। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, साइगोनो सॉरी योरुनो साइगोनो देनशानी गिरी गिरी मनी आईमाश्ता, रात की आखिरी ट्रेन, जैसे कि मेट्रो होती है तो रात की जैसे आखिरी ट्रेन है, या इस तरह से Japan में भी होता है रात को लगभग एक बजे के आसपास आ, आ, हो सकता है, तो ट्रेन में वो जाना चाहता है और लास्ट की ट्रेन में आ, वो भी बिल्कुल एंड टाइम पर वो पहुंचा। मानी मास का मतलब होता है टू बी ऑन टाइम, यानी कि उस चीज़ को अचीव कर लेना, पकड़ लेना। तो उसने रात की ट्रेन को बिल्कुल बेयरली ऑन टाइम पकड़ लिया, लास्ट मोमेंट पे पकड़ लिया। कुयो कुयो, इसका अलग से मतलब होता है कि आ, किसी चीज़ पर पश्चाताप करना, यानी कि किसी चीज़ को रिग्रेट करना और उस चीज़ को पास्ट में जो भी हो गया है उस पर दुखी होना, उस पर परेशान होना कि आ, ऐसा क्यों हो गया, मैं बिल्कुल नहीं चाहता था ऐसा हो। तो जैसे यहाँ पे मीनिंग दिया हुआ है worry about, lose sleep over, उसके बारे में चिंता करना, और और ये यूजुअली पास्ट की चीज़ों पर आता है। जैसे पास्ट में कोई बुरी चीज़ हो गई तो उसकी, जैसे मुझसे कोई गलती हो गई तो उस पर बहुत चिंता करना। काको नो कोतो कुयो कुयो शिनाई दे होशी, पुरानी बातों पर कुयो कुयो यानी कि पश्चाताप करना, रिग्रेट करना, दुखी होना। शिनाई दे होशी, दे होशी हमने ये बेसिक में भी सीखा हुआ है कि ते को दासाई ही होता है। तो वो कह रहा है कि कुयो कुयो शिनाई दे को दासाई, यानी कि उस पर आप व्यर्थ की चिंता मत करो, पश्चाताप मत करो। इसका मतलब होता है कुयो कुयो। चलिए आगे देखते हैं गुरु गुरु। गुरु गुरु का मतलब होता है गोल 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 घूमना। जैसे आ, आ, जैसे अगर हम मुद्रिका बस सर्विस की बात करें तो वो सिटी के चारों तरफ गोल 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 घूमती है, तो गुरु गुरु का मतलब होता है। और गुरु गुरु जो है वो मावारू के साथ ज़्यादातर आएगा, क्योंकि मावारू का भी मतलब गोल गोल घूमना होता है और गुरु गुरु भी एडवर्ब है जो कि इसको बता रहा है कि गोल गोल घूमता है। जैसे धरती जो है वो सूरज के चारों तरफ गोल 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 घूमती है, तो उसमें भी गुरु गुरु यूज हो सकता है। तो एग्जाम्पल देखते हैं, इनुवा कीनो मावारियो गुरु गुरु मावातेरु। डॉग है वो पेड़ के चारों तरफ गोल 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 घूम रहा है। गुनगुन, ये नोबीरू के साथ आता है। इसका मतलब होता है तेजी से बढ़ना, तेजी से ग्रो करना। जैसे पौधा जो है वो तेजी से ग्रो करके पेड़ बन गया, या छोटा बच्चा जो है वो तेजी से लंबा हो गया। जैसे यहाँ पे एग्जांपल भी यही दिया हुआ है, कोको निसा नेंदे मुसुको नो सेगा गुनगुन नोबिता। इन दो तीन सालों में मेरे बेटे की जो हाइट है वो तेजी से बढ़ गई है। ये कंपनी के प्रॉफिट के लिए भी आता है, जैसे कंपनी का प्रॉफिट जो है वो गुनगुन नोबितेरू, तो तेजी से बढ़ना। तेजी का मतलब है अचानक एक दो सेकंड में तो ऑब्वियसली नहीं होगा, क्योंकि एक लंबी लॉन्ग टर्म चीज़ है। आ, लेकिन वो चीज़ जो कि यूजुअली काफ़ी टाइम लेती है उसने उतना टाइम नहीं लिया, तो एक तरह से कह सकते हैं कि स्टेडीली बढ़ना या आ, काफ़ी कम टाइम में काफ़ी ऊंचा ग्रो कर जाना। दाई ताई, दाई ताई ये तो बहुत ही बेसिक वर्ड है, ये भी students I think N five में ही सीख लेते हैं। इसका मतलब होता है लगभग, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है जनरली, आउटलाइन वगैरह के लिए यूज़ होता है, मेन पॉइंट के लिए यूज़ होता है। uh, जैसे दाई ताई is approximately, जैसे यहाँ पर एग्जांपल दिया हुआ है दाई ताई वाकारी मास्ता, यानी कि मुझे लगभग लगभग समझ आ गया। जिंजा रेकिशिनो सेत्समेगा दाई ताई वाकारी मास्ता, यानी जो आ, मंदिर की जो हिस्ट्री है इसकी एक्सप्लेनेशन मुझे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट समझ आ गई है, मतलब नाइन्टी परसेंट या कह सकते हैं नाइन्टी फाइव परसेंट इसके अंदर होता है। तो इसी तरह से अब हम आने वाले वीडियोस के अंदर बाकी के पार्ट्स को इंक्लूड करने की कोशिश करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट एन टू तक के वर्ड्स को मेरी पूरी कोशिश है कवर करने की। All the best.
आगे आने वाले वीडियोस में इसी तरह के बहुत सारे ओनोमेटोपिया, गिताई गो, गियोन गो, इनको सीखने के लिए हमें फॉलो करते रहें। हमारे चैनल का नाम है Nihongomax. All the best.